हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper मैं फ्रेंड जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल तो रीड कर ही लिया होगा दोस्तों, आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे UP LEKHPAL bharti-2020 के लिए समान हिंदी का प्रैक्टिस सेट वन, जो कि बेस्ड ऑन प्रीवियस पेपर पे है और घटना चक्र टो सीरीज से ये प्रैक्टिस सेट लिया गया है। तो आप लोग जरूर इस प्रैक्टिस सेट को फॉलो करें दोस्तों। डेली रात आठ बजे समान हिंदी का और सुबह बारह बजे सामान्य जीके का, यानी कि समान ज्ञान का प्रैक्टिस सेट होगा। तो आइए देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें हम तीस प्रश्न देखेंगे और आप लोग मन लगा के पूरा प्रैक्टिस सेट को ईमानदारी से दीजिएगा। नीचे कमेंट में आप लोग आंसर भी करते रहेगा और बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपने तीस में सही किए हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, आप यूपी ट्रिपल एस सी के यूपी लेखपाल, चकबंदी लेखपाल, स्टेनोग्राफर, इन सभी भर्तियों को क्रैक करना चाहते हैं तो यूपी ट्रिपल एस सी के सिलेबस को देखते हुए, उनके प्रीवियस पेपर को देखते हुए बहुत ही अच्छा क्रैश कोर्स तैयार किया गया, जिसमें चार हज़ार प्लस क्वेश्चन आंसर दिया गया है, सिलेबस को पूरा कंप्लीट किया गया है, स्पेशली लेखपाल के लिए नोट्स तैयार किया गया है, प्रैक्टिस सेट है, सोल्यूशन है, फिफ्टी प्लस वीडियो क्लासेस भी है इसमें। हिंदी, जीके, ग्राम समाज जो कि चकबंदी लेखपाल और राजस्व लेखपाल दोनों में पूछा जाएगा, पूरा सिलेबस कवर किया गया है। कीमत मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ रखी गई। तो बेसिक लेवल की तैयारी के लिए आप लोग इस क्रैश कोर्स को जरूर बाय करें। लिंक इस क्रैश कोर्स का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से इसको बाय कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट वन। आप लोग आंसर भी साथ साथ करते रहिएगा। क्वेश्चन नंबर वन आपका सामने आ चुका है। देखिए, निम्नलिखित शब्दों में वर्तनी की वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? ठीक है, निम्नलिखित शब्दों में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द जो है वो अशुद्ध है वर्तनी की दृष्टि से। क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर फटाफट कमेंट करें आप लोग। जो भाई या बहन तीस से तीस में से पच्चीस प्लस आप सही कर ले जाते हैं या ट्वेंटी प्लस भी अगर कर ले जाते हैं, चौबीस, तेईस, पच्चीस, तो आप समझ लीजिए हिंदी आपका बहुत अच्छा है, बस आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। ठीक है, ऐसे ही जीके की बहुत अच्छा प्रैक्टिस लगवाने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलें, बगल में दिया हुआ बेल आइकन को भी ऑन करें, डेली क्लासेस होगी आज से। क्वेश्चन नंबर दो है, देखिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आ चुका हो। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या है बता दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर वन जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी यहाँ पर से हो जाएगा, निरापराध। क्या हो जाएगा? निरापराध जो है आपका वर्तनी के दृष्टि से अशुद्ध है। अगला प्रश्न है देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए, निरापराध में निरअपराध होता है ना कि निरापराध होता है। तो ये जो डंडी लगी ये गलत है, यहाँ पर निरअपराध होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अमृत का एक पर्याय नहीं, यानी कि अमृत का एक पर्यायवाची नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर दें। और जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे कराऊंगा सभी का फ्री में पीडीएफ फाइल आंसर के साथ मैं आपको दूंगा, ताकि आप बाद में प्रैक्टिस कर, कर सकें। आपको करना क्या, हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उसको ज्वाइन कर ले, वहाँ पर क्लास पब्लिश होने के बाद में पीडीएफ फाइल सेंड कर दी जाएगी। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आ चुका होगा डी ऑप्शन सही है दोस्तों, रसाल। अब देखिए रसाल जो है ये आपका अमृत का पर्यायवाची नहीं है, रसाल जो होता है वो आम का पर्यायवाची होता है, आप सभी को याद होगा आम का ही पर्यायवाची होता है, याद रखिए रसाल। बाकी अमीय, मधु, सुधा, ठीक है, ये आपके अमृत के पर्यायवाची हैं। ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि इन चारों में से कौन सा शब्द तद्भव तद्भव है, ठीक है, तो अमीय जो है वो तत्सम लगता है लेकिन ये तद्भव होता है अमृत का। अमृत जो है ये संस्कृत भाषा का शब्द है, अमीय जो है ये डेली भाषा में यूज किया जाना है, अमीय आपका तद्भव है।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन है, देखिए निम्नलिखित वाक्यों में से संबंध कारक वाले वाक्य को पहचानिए। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर दे, संबंध कारक वाला कौन सा वाक्य है। चार ऑप्शन है, देखिए ऑप्शन ए है राम खाना खाता है, ऑप्शन बी है राधा का कुत्ता बहुत तेज दौड़ता है, ऑप्शन सी है राम ने रावण को मारा, ऑप्शन डी है माँ अपने बच्चे को मारती है। इसमें संबंध कारक वाला वाक्य कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, राधा का कुत्ता बहुत तेज दौड़ता है। तो यहाँ पर जो राधा का संबंध है वो कुत्ते से है कि कुत्ता किसका है, राधा का है, ठीक है। तो कुत्ते और राधा के बीच एक संबंध बताया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है, देखिए निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित किए गए हुए भाग में कौन सा पदबंध है। देश भर में युवा अब बेरोजगार नहीं रहेंगे। तो जो आपका अंडरलाइन है ये आपका कौन सा पदबंध है, क्रिया विशेषण है, संज्ञा है, सर्वनाम है या क्रिया है। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। Very good. Question number four का राइट आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर से दोस्तों संज्ञा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, देखिए निम्न निम्न में कर्मवाच्य का उदाहरण है। कर्मवाच्य का उदाहरण कौन सा है? क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। Very good. Question number five का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए यहाँ पर सही है दोस्तों, पत्र लिखा जाता है, ठीक है, ये आपका कर्मवाच्य है, ठीक है। क्या लिखा जाता है? पत्र लिखा जाता है। तो यहाँ पर कर्म का बोध हो रहा है तो आपका कर्मवाच्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, देखिए निम्न में स्त्रीलिंग का स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स डालिए और डॉट लगा के ए बी सी डी जो आपका राइट आंसर सही लगे वो आप कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स का right answer. Very good. Question number six का राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा यहाँ पर आपका वेदना। वेदना जो है आपका स्त्रीलिंग शब्द है, बाकी अध्याय, नेत्र, त्याग ये सभी पुरुष पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात है, देखिए निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण पदबंध क्या है। क्रिया विशेषण पदबंध क्या है? देखिए उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है, इसमें कौन सा क्रिया विशेषण पदबंध है। सात का राइट आंसर कमेंट करें। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, उस पहाड़ी के पीछे जो है आपका ये आपका क्रिया विशेषण पदबंध है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है, वियोग श्रृंगार में की कितनी दिशाएं दशाएं मानी गई हैं। क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर कमेंट करें फटाफट। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी यहाँ पर सही है दोस्तों दस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ है, देखिए नौ क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से क्या प्रश्नवा प्रशंसा सूचक विस्मयादिबोधक अवयव नहीं है। बताएं कौन सा नहीं है आपका पूछा जा रहा है। नौ का राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर सी, ये बाप रे बाप, ठीक है, आपका ये प्रशंसा सूचक विस्मयादिबोधक अवयव नहीं है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस है, देखिए बोरौ सबई रघुवंश कुठार की धार में बारन बजी सरथ ही, वन की वायु उड़ाई की लक्षण लक्ष्य करो अहि समर्थी, ये पंक्तियां किस रस का उदाहरण है? दोस्तों पढ़ने में कोई गलती हुई हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, शब्द ही ऐसे हैं इतने कठिन। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग फटाफट। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, रौद्र है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर एक बच्चा कह रहा था कि रेड डॉट यूज़ किया करें, तो ध्यान आ गया है, रेड कर लेते हैं यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या कह रहा है, उप विराम चिन्ह का, उप विराम का चिन्ह कौन सा है? उप विराम का चिन्ह कौन सा है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर दें आप लोग। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, ठीक है। जो आपका ये है डॉट, दो डॉट बने हैं, ये आपका उप विराम का चिन्ह माना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कबीर दास, तुलसीदास, सूरदास आदि कौन से काल के संत कवि हैं? क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर दें आप लोग। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर बारह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, भक्ति काल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह है, देखिए अजंत के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। क्वेश्चन नंबर तेरह का right answer. Very good, question number तेरह का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी यहाँ पर सही है दोस्तों, अच्छ धन अंत बराबर अजंत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने देखिए, किसका प्रयोग सदैव एक वचन में होता है? चौदह का राइट आंसर दें आप लोग फटाफट, किसका प्रयोग सदैव एक वचन में होता है? जल्दी से कमेंट करें चौदह का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, प्रत्येक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्षणिक का विलोमार्थी है? पंद्रह का राइट आंसर दें आप लोग। पंद्रह नंबर का सही उत्तर दोस्तों फटाफट कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ पर, शाश्वत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या कर रहा है। सोलह नंबर है, यद्यप वह बीमार था परंतु वह मेला गया, क्या वाक्य में त्रुटि को सुधारें? सोलह का राइट आंसर दें, वाक्य में त्रुटि को सुधार के कौन सा वाक्य बनेगा सही से बताएं आप लोग। चौदह सोलह का राइट आंसर।
देखिए सोलह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही है। यद्यपि वह बीमार था तथापि वह मेला देखने गया, ये आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, देखिए माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डार के मन का मन का मन का फेर। इन पंक्ति में पंक्तियों में अलंकार कौन सा है? सत्रह का राइट आंसर बहुत फेमस और बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है। देखिए ये बार बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर दें आप लोग फटाफट। तो यहाँ पर सत्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन से हो जाएगा, यमक अलंकार है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हास्य का विलोमार्थी है? अट्ठारह का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। अट्ठारह नंबर का सही उत्तर क्या है? सी वाला ऑप्शन सही है, रुदन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, देखिए आपके सामने उन्नीस क्या कह रहा है, निम्न में अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? उन्नीस का राइट आंसर दें आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर, तो उन्नीस का क्या हो जाएगा? डी से हो जाएगा कोई। कोई जो है आपका अनिश्चयवाचक है, कोई निश्चित नहीं होता है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखिए उपयुक्त के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। ट्वेंटी का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। तो यहाँ पर ट्वेंटी का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है। देखिए उपरिधन उक्त बराबर उपर्युक्त। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, देखिए दिए गए वाक्यों के आ, के जिस अंश में त्रुटि हो उसे ए बी सी से अंकित किया गया है, जिसमें नहीं है वो डी है। तो आप लोग बताएं कौन सा गलत है यहाँ पर, कौन सा वाक्य। कृपया आप ही यह बताने की कृपा करें कि दिल्ली कब चलना है। कोई त्रुटि नहीं है तो डी सुने, या फिर ए बी सी में गलती हो तो बताएं। ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर है दोस्तों ए वाला ऑप्शन सही है। ए वाले में है कृपया आप ही, ठीक है, यह बताने की कृपा करें, तो यहाँ पर आपका गलती है ट्वेंटी वन में, कौन सा सही हो जाएगा? देखिए दिए गए वाक्य में विकल्प ए में जो है कृपया आप ही त्रुटि में ही त्रुटिपूर्ण है, सही वाक्य हो जाएगा आप ही होगा, ठीक है, कृपया नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, दुम दबाकर भागना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर दें आप लोग फटाफट। ट्वेंटी टू का right answer, very good. Twenty two का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर बाईस का क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, डर कर भागना, दुम दबाकर भागना। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, देखिए कौन सा वाक्य सत्यार्थ बोधक भविष्य काल में है? ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर दें आप लोग। ट्वेंटी थ्री का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जवान देश की, जवान देश की सेवा करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, देखिए टेस्टिमोनियल, ठीक है, क्या है टेस्टिमोनियल का हिंदी अनुवाद क्या है? ट्वेंटी फोर का राइट आंसर आप लोग कमेंट में आंसर देंगे, इसका आंसर मैं कल आपको बताऊंगा, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर बताएं, टेस्टिमोनियल टेस्टिमोनियल का हिंदी अनुवाद क्या है। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, देखिए कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर दें आप लोग। ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर फटाफट कमेंट करें। डी वाला ऑप्शन सही है, यमुना, यमुना का पर्यायवाची होता है कालिंदी। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स है, बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर, ट्वेंटी सिक्स का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही है, ठीक है, अतिशयोक्त, ठीक है, बढ़ा चढ़ाकर कही गई कही गई वाली बात, जैसे उदाहरण के तौर पे युद्ध में खून की नदियाँ बह गईं, तो ये जो है इसका मतलब ये हुआ कि युद्ध में बहुत मारकाट हुआ, बहुत लोग मारे गए, लेकिन ऐसा नहीं संभव है ना कि नदियाँ बह जाए खून की, इतना भी नहीं खून बहेगा कि नदी बन जाए वहाँ पर, तो ये बढ़ा चढ़ा कर कही गई बात को है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका अतिशयोक्त हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, देखिए विकृत आकार, वेश भोली, चेष्टा, व्यवहार आदि के वर्णन से उत्पन्न होता है, क्या होता है बताएं? ट्वेंटी सेवन का right answer. Very good, twenty seven का ए ऑप्शन है दोस्तों दोस्तों हास्य रस, क्या हो जाएगा? ए सही है, हास्य रस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, निम्नलिखित में विशेषण है, ट्वेंटी एट का राइट आंसर दें, निम्नलिखित में विशेषण कौन सा है? ट्वेंटी एट का राइट आंसर फटाफट कमेंट करें आप लोग। वेरी गुड, ट्वेंटी एट का डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, शांत जो है आपका विशेषण है, विशेषता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी nine देखिए क्या कह रहा है, ट्वेंटी नाइन है किस छंद के प्रत्येक चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं और चौदह चौदह या सोलह या बारह मात्राओं पर यति होता है। ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर दें आप लोग। वेरी गुड, ट्वेंटी नाइन का जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, हरिगीतिका। और थर्टी नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए निस उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है बताएं। ट्वेंटी थर्टी का राइट आंसर, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, थर्टी नंबर का राइट आंसर दें आप लोग फटाफट। और कितने क्वेश्चन गए थर्टी सेवन में सही आप लोग कमेंट करके बताएं। एक क्वेश्चन मैंने होमवर्क दिया उसका भी आंसर दें आप लोग। थर्टी का जो राइट आंसर दोस्तों वो है आपका ऑप्शन बी यहाँ पर से निष्पाप, ठीक है। तो यहाँ पर तीस क्वेश्चन में कितने आपने सही किए आप लोग कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और डेली ऐसी क्लास के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में दिया बेल आइकन ऑन कर लें। डेली रात आठ बजे क्लास आएगी और दोपहर बारह बजे क्लास आएगी, दो क्लासेस भी होंगी। आप लोग डेली इसको फॉलो करें, प्रैक्टिस करते रहें। PDF file Telegram group पर सेंड कर दिया जाएगा, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लें। और नोट जो मैंने रिकमेंड किया उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से इसको बाय कर सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट क्लास में।